डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है सिंह यानी कि लियो के अप्रैल मई जून 2023 के त्रिमासिक राशिफल के बारे में। ये जो त्रिमासिक राशिफल होता है, इसमें जो 90 दिन हैं आने वाले, उसमें क्या प्रमुख ग्रह के परिवर्तन हो रहे हैं, क्या प्रमुख प्रभाव आपके जीवन पे उन ग्रहों के परिवर्तन के कारण पड़ सकते हैं, इन सब चीज़ों पर मैं चर्चा करता हूँ। मेरे चैनल पर विस्तृत मासिक राशिफल तो आता ही है, लेकिन ये जो त्रिमासिक राशिफल होता है ये एक तरह से दर्शकों को बताने के लिए होता है कि आने वाले तीन महीनों में क्या-क्या महत्वपूर्ण बदलाव होने वाले हैं। और जो तीन महीने का पीरियड है इसमें बहुत सारे महत्वपूर्ण बदलाव होने वाले हैं। जहां सूर्य एक बार उच्च के हो जाएंगे अप्रैल में, वहीं मई में मंगल नीच के हो जाएंगे। बृहस्पति का राशि परिवर्तन भी अप्रैल में होगा और गुरु चांडाल योग भी अप्रैल में ही बनेगा। इसके साथ ही शनि महाराज जून तक आते आते वक्री भी हो जाएंगे। तो आप देखिए इस तीन महीने में बहुत कुछ बदल रहा है, इसीलिए ये जो त्रिमासिक राशिफल है ये जानना सबके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। कहाँ से देखिए राशिफल? जैसा मैं हर बार कहता आया हूँ कि यदि आपको अपना लग्न पता है तो लग्न से ऑब्जर्व कीजिए, जिनको अपना लग्न नहीं पता वो चंद्र राशि से इसको देख सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं सिंह के लिए इस महत्वपूर्ण राशिफल का। शुरुआत अप्रैल से ही करते हैं। आ, महीने के पहले हफ्ते में नवम भाव में राहु, बुध और शुक्र की युति रहेगी। ये अच्छा है क्योंकि तीनों ही ग्रह आपस में मैत्रिक संबंध रखते हैं और नवम भाव में हो रहा है तो भाग्य का साथ मिलेगा। और जो लोग विदेश जाना चाहते थे या विदेश से संबंधित कुछ भी कार्य करते हैं, महीने के पहले हफ्ते में उनको कुछ ना कुछ लाभ प्राप्त हो सकता है। लंबी दूरी की यात्रा के योग भी बन रहे हैं। महीने के पहले हफ्ते में आध्यात्मिकता भी आपके व्यक्तित्व में, आपके जीवन में काफ़ी रहेगी। कार्यक्षेत्र में अगर ट्रांसफ़र ढूंढ रहे थे उसके लिए भी समय अच्छा रहेगा। शनि का लग्न पर दृष्टि बनाए रखना मिला जुला प्रभाव देगा। जहाँ एक और खर्चे तो आपके बढ़ेंगे, लेकिन जो लोग बिजनेस आदि करते हैं उनके लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। सूर्य 14 अप्रैल को राशि परिवर्तन करेंगे और आपके भाग्य स्थान में आकर बैठ जाएंगे, उच्च के हो जाएंगे। ये साफ बता रहा है कि ये जो समय है, यहाँ से जो समय है आने वाला, आपके लिए एक महीना सूर्य का प्रभाव बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि उच्च का ग्रह भाग्य स्थान में बहुत अच्छा प्रभाव देता है। आपके लिए लग्न के स्वामी भी हैं और आठवें घर में चल रहे थे 14 अप्रैल से पहले, तो जीवन में अनिश्चितता चलेगी 14 अप्रैल तक, लेकिन उसके बाद आप खुद देखेंगे कि जीवन में काफ़ी सकारात्मकता आ गई। नवम भाव में लग्न के स्वामी का आना अपने आप में एक बहुत अच्छा राजयोग होता है, क्योंकि केंद्र के स्वामी त्रिकोण में आ रहे हैं। कई तरह के कार्य आपके पूरे होने लगेंगे, भाग्य का साथ मिलेगा और दोबारा जो लोग विदेश जाने के बारे में सोच रहे थे उनके लिए समय बहुत अच्छा दिख रहा है।
शुक्र का राशि परिवर्तन 6 अप्रैल को हो जाएगा और वह अपनी ही राशि वृषभ में आ जाएंगे, दसवें घर में आकर बैठ जाएंगे। यह समय भी कार्य क्षेत्र के लिए बहुत अच्छा है, प्रमोशन के चांसेस आपके बन सकते हैं, स्पेशली जो कॉर्पोरेट और फाइनेंस सेक्टर में काम करते हैं, अच्छा समय है। बुध 21 या 22 तारीख के आसपास वक्री हो जाएंगे नवम भाव में, क्योंकि यहाँ पे वो लग्न के स्वामी के साथ होंगे, यानी कि सूर्य के साथ। अपनी सेहत का बहुत ध्यान दीजिएगा। इस महीने का या इस पूरे साल का सबसे महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन बृहस्पति का होगा, जो 22 अप्रैल को भाग्य स्थान में आ जाएंगे और आपके लग्न पर दृष्टि डालना शुरू कर देंगे, और ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जब भी लग्न का संबंध बृहस्पति से हो जाता है तो समझ लीजिए कि भाग्य का साथ तो बढ़ता ही है और धन भी आना जीवन में शुरू हो जाता है, क्योंकि दोनों के ही कारक हैं। अब भाग्य स्थान में बैठकर भाग्य के कारक बृहस्पति आपके लग्न को देखना शुरू कर देंगे तो आप यकीन मानिए यहाँ से जो आने वाला कुछ समय है, आने वाला एक लंबा समय बल्कि आपके लिए बहुत शुभता लेकर आएगा। ये महीना बहुत महत्वपूर्ण बदलावों का होगा ही। आपको बस ध्यान इस महीने किस चीज़ का रखना है कि बड़ों से बहस नहीं करनी, ऑफिस पॉलिटिक्स पर ध्यान देना है, यानी कि उससे बच के रहना है, और आध्यात्मिकता की तरफ भी जाइएगा। <clears throat> अपने आध्यात्मिक जीवन को इग्नोर मत कीजिएगा, वरना एक इम्बैलेंस पूरे जीवन में आ सकता है। किसी भी धार्मिक चीज़ की गलती से भी इस महीने निंदा नहीं करना, वैसे तो कभी भी नहीं करनी चाहिए, इस महीने थोड़ा ध्यान ज़्यादा दीजिएगा। जोड़ों का दर्द और एसिडिटी आपको इस महीने बहुत तंग करेंगी। चलते हैं मई की तरफ। मई 2023, शुक्र 2 मई को ही राशि परिवर्तन कर लेंगे और लाभ स्थान में आ जाएंगे। दसवें स्थान के स्वामी लाभ स्थान में आएंगे, यानी कि कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। तीसरे भाव के स्वामी भी हैं, जो कि काम त्रिकोण का एक स्थान है, तो इच्छा पूर्ति होगी और कोई नया रिलेशनशिप भी स्टार्ट हो सकता है। इस महीने का बहुत महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन होगा मंगल का, जो कि 10 मई को नीच के हो जाएंगे और आपके 12वें घर में आकर स्थापित हो जाएंगे। क्योंकि मंगल आपके लिए योग कारक ग्रह है, उनका 12वें में आना मिला जुला प्रभाव देगा। यदि आप विदेश जाना चाहते थे तो समय आपके लिए अच्छा रहेगा, लेकिन अपनी सेहत का ध्यान दीजिएगा और आपके खर्चे भी इस समय काफ़ी बढ़ेंगे। जो लोग ऑलरेडी विदेश में हैं उनके लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। बुध 16 मई को मार्गी हो जाएंगे, क्योंकि आपके लिए वो धन स्थान और लाभ स्थान दोनों के ही स्वामी हैं। तो जब वक्री हो गए थे, यानी कि 22 अप्रैल के पास जब वक्री हो जाएंगे और 16 मई तक का समय, ये थोड़ा आपके लिए कठिन जा सकता है। यहाँ पर धन अटक सकता है, भाग्य कहीं कहीं आपका रुक रुक कर साथ दे सकता है, क्योंकि भाग्य स्थान में ग्रह वक्री हो गया। लेकिन 16 मई के बाद आप देखेंगे कि जीवन में पैसा वापस आएगा, भाग्य का भरपूर साथ मिलना आपको शुरू हो जाएगा। सूर्य 15 मई को राशि परिवर्तन करके 10वें घर में आ जाएंगे और लग्न के स्वामी का 10वें घर में आना भी बहुत स्ट्रांग राजयोग बनता है और दिग्बली भी सूर्य हो जाएंगे। ये समय कार्य क्षेत्र में महत्वपूर्ण बदलाव लाने का है। जो गवर्नमेंट जॉब करते हैं, गवर्नमेंट जॉब के लिए ट्राई करते हैं, जिनका कोई सरकारी कार्य अटक रहा है, जिनका कोई सरकारी एग्जाम है, सभी के लिए ये समय सूर्य के राशि परिवर्तन के बाद से बहुत अच्छा रहेगा। इस महीने बृहस्पति अपना पूरा प्रभाव दिखाना शुरू कर देंगे और आप देखेंगे कि भाग्य आपका बहुत साथ इस महीने यानी कि मई में अवश्य देगा।
गुरु चांडाल योग भी नवम भाव में बन रहा है और आज के टाइम में गुरु चांडाल योग कोई बुरा नहीं होता। विदेश जाने के लिए बहुत ही स्ट्रांग योग बन रहा है। वह लोग जो बहुत लंबे समय से विदेश जाना चाहते थे लेकिन कार्य अटक जाते थे, ये महीना बहुत अच्छा है। इस महीने ध्यान क्या रखना है, ईगो बढ़ेगा और खर्चे भी बहुत बढ़ेंगे, दोनों पर ही कंट्रोल रखिएगा। सेहत पर बहुत खर्चा होगा, सेहत अचानक से बिगड़ेगी, ध्यान रखिएगा। और यदि ऑलरेडी आपकी सेहत खराब है तो ये महीना थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। स्लीप डिसऑर्डर्स, नसों की प्रॉब्लम और पेट की प्रॉब्लम इस महीने बहुत तंग करेगी। चलते हैं जून 2023 की तरफ। ये महीना सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन आपके लिए कुछ ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। कारण क्या है, क्योंकि इस महीने में जो सबसे महत्वपूर्ण बदलाव होगा वो होगा शनि का वक्री होना। आपके लिए मैंने इसलिए कहा क्योंकि आपके सप्तम भाव में वक्री होंगे और सीधा लग्न पर उनकी दृष्टि होगी। 17 जून को शनि वक्री हो जाएंगे, तो ये समय बहुत सेंसिटिव आपके लिए रहेगा। आपको ध्यान देना है अपनी सेहत का, आपको ध्यान देना है अपनी इमेज का। ये समझ लीजिए कि 17 जून के आसपास के जो कुछ दिन हैं ये थोड़ा आपके लिए सेंसिटिव ज़्यादा ही रहेंगे। आप पर झूठे आरोप लगा सकते हैं, लग सकते हैं, आपको किसी चीज़ में फंसाया जा सकता है। अगर आप एक पॉपुलर व्यक्तित्व के धनी हैं, आप पॉलिटिक्स में हैं, आप नोन पर्सनैलिटी हैं, आपको जानते हैं समाज में लोग, सबसे ज़्यादा बचकर आपको इस टाइम पे रहना है, क्योंकि उन्हीं लोगों के पीछे लोग पड़, जो उनके दुश्मन है वो पड़ेंगे और ये जो शनि का वक्री होना है वो उनके लिए थोड़ा घातक हो सकता है। बिजनेस में भी घाटा हो सकता है। अचानक से जीवन में एक इम्बैलेंस आ जाएगा, क्योंकि सीधा लग्न को देख रहे हैं और आपके लग्न के स्वामी से भी संबंध शनि के बहुत अच्छे नहीं हैं, इसीलिए आप पर ज़्यादा प्रभाव उनका रहेगा। शुक्र 30 मई को ही राशि परिवर्तन कर लेंगे, इसलिए जून में उनका प्रभाव ज़्यादा दिखेगा बारहवें घर से। बारहवें घर में 30 मई को आ जाएंगे। बारहवां घर उनका प्रियतम स्थान है और शुक्र मंगल की युति यहाँ पर साफ बता रही है कि धन कमाने के सोर्सेज बहुत बढ़ेंगे। जो एमएनसी आदि में काम करते हैं, विदेश से संबंधित काम करते हैं, बहुत ही अच्छा ये समय उनके लिए रहेगा। विदेश में जो घूमने के लिए भी जाना चाहते थे उनके लिए भी ये समय अच्छा रहेगा। बुध इस महीने दो बार राशि परिवर्तन करेंगे। पहले 6 तारीख को 10वें घर में आ जाएंगे और फिर 24 तारीख को लाभ स्थान में चले जाएंगे, क्योंकि धन के कारक हैं, लाभ स्थान के स्वामी हैं, सॉरी धन स्थान के स्वामी हैं और लाभ स्थान के स्वामी हैं। उनका 10वें घर में और 11वें घर में परस्पर गोचर करना साफ बता रहा है कि कारक क्षेत्र से इस महीने बहुत धन अर्जित कर सकते हैं। सूर्य का राशि परिवर्तन 15 जून को हो जाएगा और क्योंकि वो लग्न के स्वामी है, लाभ स्थान में आ जाएंगे, तो भौतिक जीवन में इसका बहुत अच्छा प्रभाव देखने को मिलेगा। कई कार्यों में आपको जून के महीने में सूर्य के राशि परिवर्तन के कारण सफलता प्राप्त होगी। ध्यान क्या रखना है, वक्री शनि बच के रहिएगा, अस्थिरता लाएंगे, अवश्य लाएंगे, पर्सनल लाइफ हो प्रोफेशनल लाइफ हो।
सेहत का बहुत ध्यान देना है। अचानक से सेहत बिगड़ेगी सत्रह जून के आसपास। ज़्यादा बातचीत मत कीजिएगा इस महीने और रिश्तेदारों से भी थोड़ा बच के रहेगा, जिनको किडनी की प्रॉब्लम है थोड़ा दिक्कत बढ़ेगी। उपाय की बात करते हैं, कब करना है उपाय? अप्रैल के प्रथम भाग में कर लें कभी भी, या फिर जब भी वीडियो देखें उसके अगले दिन या अगले रविवार को ही उपाय कर लें। पहला उपाय, आपको गायत्री मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना है, शिव चालीसा का पांच बार पाठ करना है। इसके साथ ही आपको चावल, फूल और चंदन के पाउडर को मिलाकर, जल में मिलाकर वो जल आपको सूर्य देवता को अर्पण करना है। और चौथा उपाय ये है कि आपको गुड़ और दूध का दान करना है। ये उपाय कर लेंगे, आपके लिए ये जो तीन महीने का समय है ये अच्छा ही जाएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।